Hello friends, competition community के SSC, CGL और CHSL programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करते हैं General Science के अंतर्गत हमारे नेक्स्ट चैप्टर को, जिसमें कि आज हम एनवायरनमेंट से रिलेटेड डिफरेंट फैक्ट्स को कवर करेंगे। और आज का सेशन बेस रहेगा basically about the environmental laws, environmental movements, the organization related with, uh, environment and the environmental related, uh, important personalities जिनका कंट्रीब्यूशन है टू प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट या to conservation of the environment. तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि जब हम यहाँ पे एनवायरमेंटल एंगल की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम एनवायरमेंटल एक्ट, लॉ और पॉलिसीज़ को देखेंगे। तो जनरली हमारा जो अप्रोच रहेगा आफ्टर इंडिपेंडेंस वाले रहेंगे, जिसमें कि ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं फैक्ट में। तो सबसे पहले देखते हैं बिफोर इंडिपेंडेंस इंडिया की फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी, है ना, declaration of India first forest policy on 1894, ठीक है। उसके बाद देखते हैं इंडिपेंडेंट इंडिया में इंडिया की फर्स्ट फॉरेस्ट पॉलिसी आई थी 1952 में, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। देन आफ्टर देखते हैं कि वाइल्ड लाइफ का जो कंजर्वेशन पार्ट है 1972, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था 1972, और इसी के थ्रू क्या है, national park, wild life sanctuary, ठीक है, ये जो सेक्रेड ग्रुप्स आदि आदि जो है, ये सब चीज़ें क्या एस्टैब्लिश किए गए थे। तो याद रखेंगे वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कौन सी ईयर में आया था, 1972 में आया था, ठीक है। ये ईयर इंपॉर्टेंट है, ये एक्ट भी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। And water pollution prevention and control act कब आया था, ऑन 1974। ये जो वाटर पोल्यूशन एक्ट आया था, कंट्रोल एक्ट जो आया था, देखिए एक्चुअल में जो है सबसे पहले एनवायरमेंटल एस्पेक्ट में जो प्रोटेक्शन किया गया था, तो उसमें देखेंगे एक तो आया था 1972 में जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट था, ठीक है, वाइल्ड लाइफ में फ्लोरा फोना सभी प्रोटेक्ट होते हैं। दूसरा आया था 1974 में, तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि वाटर पोल्यूशन को लेके पहली बार पॉलिसी बनी थी, ये जो एक्ट बना था। अभी एयर पोल्यूशन का कुछ भी नहीं हुआ था, एयर पोल्यूशन बाद में जुड़ता है, वो, आ, 1981 में जुड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि 1974 में सबसे पहले water pollution prevention and control act आया था। देन फॉरेस्ट प्रोटेक्शन एक्ट, ये कौन सी ईयर आया था, 1980 में आया था। 1980 में फॉरेस्ट प्रोटेक्शन आया था। देन अगेन देखिए ये जो air water pollution prevention and control act 1974 में आया हुआ था, इसमें अब क्या जोड़ दिया गया, एयर पोल्यूशन को जोड़ दिया गया, अमेंड कर दिया गया। तो after amendment air pollution prevention and control act जो है रिज्यूम हुआ, यानी कि कमेंस हुआ, आया, तो ये था 1981 में। तो ये बातें याद रखेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं constitution of the ministry of environment and forest. पहली बार environmental environment and forest ministry पहली बार इंडिपेंडेंट इंडिया में किस ईयर में स्टैब्लिश हुई? दैट इज 1985 में ये स्टैब्लिश हुई है, ठीक है। तो ये इस टाइप के फैक्ट हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बड़े इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो आगे बढ़ते हैं, देखिए forest survey of India. Forest survey of India क्या है उसका, लाइक uh, सबसे पहले उन्होंने अपना रिपोर्ट पब्लिश किया था 1981 में, ठीक है, इसका फाउंडेशन रखा गया था, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, बाइनियल, साल दो साल में एक बार ISFR India state of forest report publish करती है, ठीक है। लास्ट जो आया था हम देखते हैं 2021 में आया था, उससे पहले टू थाउजेंड, उसके दो साल 2019 में आया था। तो अभी ISFR 2021 में जितने भी चीज़ें आएंगी वो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये बात सभी को क्लियर हो रही है। अब देखते क्या है नेक्स्ट कि ये जो आपका, अच्छा, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ है पूछा जाए तो याद रखना देहरादून पे है। देहरादून कहाँ पे है? उत्तराखंड पे। तो यहाँ पे याद रखना है कि फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का जो है हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बैंक, दैट इज देहरादून। उसके बाद देखते हैं वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम 1987 में आया। 1987 में वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम, वेटलैंड क्यों इंपॉर्टेंट है? Because it is like rich biodiversity area या डेंस बायोडाइवर्सिटी एरिया कहते हैं, जहां पे आधा पानी और आधा क्या होता है, लैंड होता है। तो यहाँ पे याद रखेंगे 1987 में हमारा वा-, वा-, वेटलैंड कंजर्वेशन प्रोग्राम स्टार्टेड हुआ था, बट एक्चुअल में वेटलैंड कंजर्वेशन जो है वो हुआ था कौन सी ईयर में, 1971 में। 1971 में रामसर समिट के थ्रू वहां से इंटरनेशनल लेवल पे पहली बार वाइल्ड, आ, जो है वेटलैंड का कंजर्वेशन स्टार्ट हुआ था। हम इसको, आ, नेक्स्ट सेशन में कवर भी करने वाले हैं, जिसमें कि हम ये समझेंगे कि डिफरेंट जो इन्वायरमेंटल, आ, जो, आ, कह सकते हैं कन्वेंशन, ट्रीटीज वगैरह हुए थे, तो वो उसमें ये चीज़ें आएगी भी, ठीक है। देन आफ्टर देखते हैं mangrove vegetation. Mangrove vegetation conservation scheme 1987 में स्टार्ट हुआ था। ये थोड़ा सा अनकॉमन टाइप के फैक्ट मैं इसलिए मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि आपको एडवांटेज मिल सके, क्योंकि ये क्वेश्चंस एक्चुअल में इंपॉर्टेंट है, बट हम जो है इसे स्किप कर देते हैं। रिवाइज फॉरेस्ट पॉलिसी फर्स्ट, अ, जो आई वो 1988 में। फर्स्ट कब आया था, मैंने कहा था इंडिपेंडेंट इंडिया में 1952। तो रिवाइज कौन सी ईयर में आया, 1988 में। नेशनल रिवर पॉलिसी कौन सी ईयर में आई थी, ये भी आई थी 1988 में। इको मार्क प्लान, जो इको मार्क होता है किसी भी प्रोडक्ट में देखना इको मार्क होता है, तो वो कौन से ईयर में स्टार्ट हुआ था, 1991 में स्टार्ट हुआ था, ठीक। National board for forestry and ecology development, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, 1992, बस याद रखेंगे। तो ये सभी फैक्ट आपको याद रखना है कि जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड फैक्ट हैं, और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होगा।
आगे देखते हैं हम कुछ और इंपॉर्टेंट जो एक्ट वगैरह बने हुए हैं। तो देखिए एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986, ठीक है, हमने इससे पहले वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट देखा था, वो कौन सी ईयर में था, 1972, जिसमें कि यहाँ पे national park, wild life sanctuary वगैरह वहाँ पे एस्टैब्लिश होते हैं उसी एक्ट के थ्रू। 1986 के थ्रू क्या है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट जो है लाइक वो कमेंस हुआ था, वो लाया गया था, ठीक है, जिसमें कि एनवायरमेंट में जो सभी चीज़ों को प्रोटेक्शन की बात की गई थी। बहुत सारे एक्ट बने थे, उस एक्ट के थ्रू क्या है, बहुत सारे लाइक उसमें पनिशमेंट का भी है, अगर उसको डैमेज करते हैं, उसके फ्लोरा फोना को डैमेज करते हैं, तो वो सब चीज़ें इसमें रिलेटेड है। The noise pollution, noise pollution कौन से आया, कंट्रोल एंड रेगुलेशन एक्ट 2000। अभी देखिए 1974 में क्या आया, 1974 में आया वाटर पोल्यूशन एक्ट, ठीक है, water pollution control and prevent and control वाला। उसके बाद 1981 में क्या जुड़ गया, उसमें एयर पोल्यूशन जुड़ गया। अब इसमें क्या देख रहे हैं, यहाँ पे नॉइस पोल्यूशन जुड़ गया, तो नॉइस पोल्यूशन 2000 में। तो इस प्रकार कनेक्टिंग द डॉट मेथड के थ्रू आप रिलेट कर सकते हैं। लाइक 2000 में नॉइस पोल्यूशन या साउंड साउंड पोल्यूशन इसे हम कह सकते हैं, ठीक है, ये आया था 2000 में। बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, वो है 2002 में आया था। देन देखते हैं नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी, राज देखो यहाँ पे नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी है और ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट है, दोनों में डिफरेंस है। नेशनल एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन जो पॉलिसी आया था 2006 में आया था, जिसमें वहाँ के जो लोकल पीपल हैं, लाइक जो ट्राइबल पीपल हैं, उनके राइट्स की बात भी की गई है, ठीक है। तो ये बातें सभी क्लियर हुआ। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी जो है 2010 में स्टैब्लिश हुआ है, ठीक है। और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जिसमें कि हम देखते हैं ये आया था 2016 में, 2016 में, जिसमें कि डिफरेंट अलग अलग कलर के जो डिब्बे होते हैं, जैसे कि आ, उसमें देखेंगे आ, याद रखें जी आर बी, ठीक है, तीन जो बेसिक कलर हैं। ग्रीन कलर के बॉक्स में क्या करना है, वेट वाले कचरे रखना है, गीला कचरा कचरा रखना है, ब्लू वाले में सूखा कचरा कलेक्ट करना है, और रेड वाले में जितने भी क्या है डेंजरस या हार्मफुल या फिर ग्लास या हॉस्पिटल वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट वगैरह को रेड में हम रखेंगे। ये कौन से एक्ट के through, solid waste management rules के थ्रू जो है वहाँ पे कलेक्शन किया जाता है। ये बात है सभी को क्लियर हुई। आगे बढ़े हम, तो आगे बढ़ते हैं हम कि डिफरेंट जो एनवायरमेंटल लाइक मूवमेंट हुए हैं तो प्रोटेक्ट द एनवायरनमेंट, तो उन बातों को देखते हैं। तो सबसे पहले देखिए वेरी फेमस चिपको मूवमेंट, और आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है ऑलरेडी, चिपको मूवमेंट कहाँ हुआ था और कौन से ऐसे इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट रहे, उसी के बारे में पूछता है, ठीक है। 1973 में ये क्या हुआ था, सबसे पहले यहाँ पे Chipko movement, like this is the tree, और ट्री को एक सिंबॉलिक रूप से आप उसको हग करेंगे और एक लाइक सिंबॉलिक या प्रतीकात्मक रूप से ये मैसेज देंगे कि this is important for us, ठीक है। तो ये इसके जो स्टेम को या इसके जो तने को इस प्रकार यहाँ पे हग किया गया है।
जिसमें कि ये एक मैसेज जा रहा है कि दिस इज इंपॉर्टेंट. और यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि चिपको मूवमेंट, चिपको मूवमेंट कहाँ है, प्लेस कहाँ था, उत्तराखंड एरिया में था, उत्तराखंड। और एक्टिविटीज, एक्टिविस्ट कौन थे, ये बहुत फेमस है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे स्टार करके रखें, चंडी प्रसाद भट्ट, ठीक है, चंडी प्रसाद भट्ट। उसके बाद देखते हैं सुंदरलाल बहुगुणा, इनकी डेथ हुई थी लास्ट ईयर, तो इसलिए ये बड़ा, बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। गौरा देवी, ये तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, कभी ना कभी आप दो चार एग्जाम दे के देखिए, ये फैक्ट आपको कभी ना कभी डेफिनेटली टकरा जाएंगे, तो ये आपको याद रखना है। क्या क्या है, चांडी प्रसाद भट्ट, सुंदरलाल बहुगुणा और गौरा देवी, ठीक है, आप सभी को क्लियर हो गया ये। आगे बढ़ते हैं हम कि डिफरेंट जो और मूवमेंट हुआ है, जिसमें कि हम देखते हैं silent valley movement. Silent valley movement क्या है, ये कहाँ पे हुआ था, साइलेंट वैली कहाँ पे है, आपके केरला तमिलनाडु एरिया में है। तो यहाँ पे देखते हैं कि 1973 में ये हुआ था और बेसिकली एक्टिविस्ट कौन थे, उसको लीड कर रहे थे डॉक्टर सलीम अली, इसे बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है, जिसमें ए, साइंस का वो ब्रांच जिसमें कि बर्ड का स्टडी किया जाता है, क्या कहा जाता है, ऑर्निथोलॉजी। तो ऑर्निथोलॉजिस्ट कह सकते हैं या बर्ड मैन ऑफ इंडिया कहते हैं डॉक्टर सलीम अली को। और लोकल पीपल ऑफ केरला, ठीक है, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली मूवमेंट चलाए थे। तो ये साइलेंट वैली बहुत अनटच्ड एरिया है, बहुत ही साइलेंट एरिया है, जहाँ पे डिफरेंट टाइप के फ्लोरा फौना वो सभी के सभी क्या है, उनको प्रोटेक्शन दी जाती है या वो ऑलरेडी प्रोटेक्टेड है नेचुरली। तो जब वहाँ पे ह्यूमन इंक्रोचमेंट होगा तो डेफिनेटली ये एरिया क्या होगा, डिस्टर्ब होगा। तो इसी को डिस्टर्बेंस को रोकने के लिए ये मूवमेंट चला था 1973 में। क्लियर हुआ आप सभी को? आगे बढ़ें तो यहाँ पे याद रखेंगे silent valley, uh, movement related with other local people of Kerala and doctor Salim Ali. Clear हुआ? आगे बढ़े तो अब देखते क्या है, बिश्नोई मूवमेंट। बिश्नोई मूवमेंट भी बहुत फेमस है। ये भी क्या है, आप देखते हैं ये राजस्थान में, राजस्थान में यहाँ पे हुआ था। और यहाँ पे सबसे खास बात यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे जो एक्टिविस्ट थे ये बहुत पहले हुआ था। देख रहे हैं आप कितना पहले हुआ था, सेवनटीन सेंचुरी में हुआ था, सेवनटीन एटीन सेंचुरी में हुआ था, ठीक है। और यहाँ पे क्या देख रहे हैं, राजस्थान में ये हुआ था संत जाम्भोजी, अमृता देवी बिश्नोई, जिस इनके नाम पर वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन अवार्ड दिया जाता है, तो अमृता देवी बिश्नोई इसको लीड कर रहे थे। बेसिकली एरिया था का, राजस्थान का Khejarli, Marwar region and Rajasthan state में ये हुआ था, ठीक है। तो राजस्थान की खेजरली और मारवाड़ रीजन में हुआ था। लीडर याद रखिएगा अमृता देवी का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसमें Bishnoi villages in Khejarli and the surrounding village सभी क्या है ये मूवमेंट किए थे। और उनका यही था कि save sacred trees from being cut down by the king's soldier for a new places palace, ठीक है। तो यहाँ पे जो सैक्रेड, जो पवित्र टाइप के जो ट्रीज होते हैं, खेजरी ट्री और ये सब चीज़ों का जो है प्रोटेक्शन के लिए ये बिश्नोई मूवमेंट हुआ था, ठीक है।
तो बिश्नोई मूवमेंट आप सभी को समझ आ गया होगा, सिंपल सी बातें हैं। अब देखिए नर्मदा बचाओ आंदोलन या नर्मदा बचाओ मूवमेंट, ये भी बहुत देख रहे हैं, ये लेडी है, बहुत फेमस लेडी है मेधा पाटकर। तो मेधा पाटकर के बारे में याद रखना, ये बहुत, अ, लाइक, अ, फिनोमिनल लेडी है जो, अ, जो है राइट्स की बात करती हैं, वीकर सेक्शन के राइट्स की बात करती हैं, अ, इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट भी हैं, ठीक है। तो इनके बारे में याद रखना। तो यहाँ पे देख क्या रहे हैं कि, अ, 1985 में ये एक्चुअल में ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ था, काफ़ी लंबे समय तक चला था, ठीक है, टू थाउजेंड, अ, लाइक फाइव सिक्स तक चला हुआ। अभी भी कुछ इसमें इससे रिलेटेड न्यूज़ देखने को मिल जाते हैं। एक्चुअल में बाँध की हाइट बढ़ाने पर, आ, उसमें जो डूबान वाला क्षेत्र है वो उसमें क्या है, लोकल पीपल जो है अफेक्टेड हो रहे थे, तो उनका जो है लाइक, आ, कहना चाहिए माइग्रेशन वाला जो पार्ट था उसका जो है दूसरी जगह विस्थापन वाला पार्ट था, उसी से लेके कंट्रोवर्सी थी, क्योंकि बाँध की हाइट ज़्यादा दूर तक पानी के, अ, मतलब, अ, स्टोरेज को क्या करेगी, वो एरिया को कवर करेगी और उसमें जो है लोगों के राइट्स जो है प्रभावित होंगे। ये सभी बातें इसमें कवर की गई थी, ठीक है, बताई गई थी। तो प्लेस स्टार्ट हुआ था एक्चुअल में गुजरात, लेकिन हम देखते हैं इसमें मध्य प्रदेश भी अफेक्टेड है, इसमें महाराष्ट्र भी अफेक्टेड है, ठीक है, याद रखेंगे। तो लीड एक्टिविस्ट कौन है, मेधा पाटकर, बाबा आमटे और अरुंधति रॉय, ठीक है, ये नाम याद रखेंगे। इनका रिलेशन किसके साथ है, नर्मदा बचाओ मूवमेंट के साथ है। आमिर खान ने कुछ समय भी, जो एक्टर आमिर खान है उनका भी यहाँ पे लाइक इसमें जो है समर्थन था, सपोर्ट था, ठीक है। उसके बाद देखते हैं अप्पिको मूवमेंट। अप्पिको मूवमेंट जो है इसे कहते हैं सदर्न इंडिया का चिपको मूवमेंट। चिपको मूवमेंट अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा। तो जैसे कि सदर्न इंडिया में हम देखते हैं, साउथ इंडिया में 1983 में कर्नाटका में वहाँ पे ये सिमिलर टाइप का, अ, लाइक चिपको मूवमेंट एक सिंबॉलिक जो है यहाँ पे मैसेज देने की कोशिश की गई है। और ये जो है कहाँ पे हुआ था, पांडुरंग हेगड़े। पांडुरंग हेगड़े क्या है, इसको लीड कर रहे थे चिपको मूवमेंट, अ, साउथ का चिपको मूवमेंट, जिसे हम क्या कहते हैं, अप्पिको मूवमेंट कहते हैं। बस इतना याद रखेंगे। कौन सी ईयर में हुआ था, 1983 में। खासकर दो चीज़ें पूछी जाती हैं, एक्टिविस्ट कौन है और कौन सा मूवमेंट कहाँ हुआ था या किससे रिलेशन है, ठीक है, ये बातें आपको याद रखनी है। इसके बाद देखते हैं नवदानिया मूवमेंट। नवदानिया मूवमेंट जो है ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, है ना। प्ले जो है देखते हैं यहाँ पे 1982 में क्या है, ये बेसिकली हुआ था। वंदना शिवा, वंदना शिवा भी एक बहुत फिनोमिनल लेडी है जो बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए, आ, बार-बार वो उनका, आ, लाइक कंट्रीब्यूशन रहता है, ठीक है, और उसके अवेयरनेस के लिए वो प्रोग्राम करते रहती हैं। The promotion of biodiversity in organic farming, तो बायोडाइवर्सिटी को प्रमोट करते हैं, उसका कंजर्वेशन को, दूसरा ऑर्गेनिक फार्मिंग को लेकर भी वो मतलब ज़्यादा फोकस रहती हैं, अवेयरनेस फैलाते रहते हैं, ठीक है। वंदना शिवा जान रख, याद रखिएगा, है ना, वंदना शिवा बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन में।
नेक्स्ट है बलियापाल मूवमेंट। बलियापाल मूवमेंट वो एरिया है कि उड़ीसा का एक एरिया है चांदीपुर, उड़ीसा के पास एक एरिया है चांदीपुर, चांदीपुर आईटीआर कहते हैं, इंटीग्रेटेड टेस्टिंग रेंज, जहाँ से क्या मिसाइल की टेस्टिंग होती है। तो जब मिसाइल की टेस्टिंग होती है तो क्या होता है कि उसके आसपास में बहुत लाइक पोल्यूशन हो जाता है, साउंड और हीट जो होता है वो प्रोड्यूस करता है, जिसके कारण उस आसपास के लैंड की फर्टिलिटी जो होती है वो डिस्टर्ब हो गई है या डैमेज हो गई है। तो वहाँ की फर्टिलिटी डैमेज हो जाने के कारण उस एरिया में लाइक किसी प्रकार का ग्रोविंग नहीं हो पा रहा है। तो उसमें क्या है, लोकल पीपल ने मूवमेंट चलाया था, Baliapal area of Odisha, soil fertility reduction and due to the missile testing के अगेंस्ट में, ठीक है। तो ये मूवमेंट किससे रिलेटेड है, आपके बलियापाल, ये भी इन्वायरमेंटल जो है प्रोटेक्शन से रिलेटेड है। इतनी बातें आप सभी क्लियर हुई। ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मैंने आपको बताया, एक दो और एग्जांपल है इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैती मूवमेंट, तो मैती मूवमेंट के बारे में देखिए 1994 में क्या है, ये बेसिकली मूवमेंट हुआ था, उत्तराखंड में ही हुआ था। कल्याण सिंह रावत, ये एक्टिविस्ट का नाम याद रखेंगे, Kalyan Singh Rawat, related with Maiti movement. अलग अलग मूवमेंट आपको दे देगा, इस टाइप के अलग अलग मूवमेंट दे देगा, और मैच द कॉलम भी आ सकता है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे मूवमेंट का नाम, इधर एक्टिविस्ट का नाम, तो आपको यहाँ पे मैच करना है कॉलम ए को कॉलम बी से। तो इस प्रकार एक क्वेश्चन आ सकता है, या गिवन लाइक एक ऑप्शन दे दिया, एक क्वेश्चन दे दिया और चार ऑप्शन दे देंगे इस प्रकार, तो उस केस में भी क्या है, आपको एक बेस्ट चीज़ को फाइंड आउट करना है, इसका करेक्ट आंसर को, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। देन देखते हैं हम Tehri dam movement. Tehri dam movement जो होता है, जो हुआ था 1990 में हुआ था, उत्तराखंड में हुआ था। सुंदरलाल बहुगुणा फिर यहाँ पे एक्टिविस्ट थे, और ये भागीरथी जो रिवर है वहाँ पे क्या होता है कि भागीरथी रिवर जो है उसका जो लाइक जो बहने वाला जो क्षेत्र है वहाँ पे क्या है, बांध या डैम का जो है वहाँ कंस्ट्रक्शन किया जा रहा था। तो चूंकि वो लाइक अभी देखे ही होंगे उत्तराखंड में जो फ्लड के कारण कितने जो ह्यूज लेवल पे क्या हुआ था, डैमेज हुआ था या जनधन की हानि हुई थी। तो सिमिलरली यहाँ पे भागीरथी रिवर के अगेंस्ट में भी इस प्रकार का environmental against environmental consequence of weak ecosystem, यानी कि वहाँ पे कंस्ट्रक्शन किया जाएगा, कुछ समय बाद वो लाइक जो होती है वाटर में बहुत पावर होती है, तो वो धीरे से क्या है उसको डैमेज कर सकता है, बांध टूट सकता है, या उसका वहाँ का इकोसिस्टम बहुत सेंसिटिव हो सकता है। तो इन सभी बातों के लिए क्या है, इनके अगेंस्ट में इन्होंने क्या किया था, टेहरी डैम मूवमेंट चलाया था, और इनको काफ़ी हद तक सफलता भी मिली थी, लेकिन अल्टीमेटली गवर्नमेंट के अपने कुछ कुछ नॉर्म्स होते हैं, उसको उसी के अकॉर्डिंगली जो है फाइनली इंप्लीमेंट किया गया था, ठीक है। अब देखते हैं कुछ ऐसे फेमस पर्सनालिटी जो आपको अलग-अलग सोर्सेस में अलग-अलग बुक में दिख जाते हैं, लेकिन मैंने कोशिश किया कि कलेक्टिवली आपको यहाँ पे सभी चीज़ें प्रोवाइड कर पाऊँ ताकि एग्जाम में आप जो है बेहतर से बेहतर स्कोर कर पाएँ, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए कि इधर हम लेफ्ट साइड में लिखेंगे लाइक वो एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट का नाम और दूसरा उनका कंट्रीब्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले वांगरी मथाई, वांगरी मथाई जो हैं एक फेमस लेडी हैं, इनको 2009 का नोबेल पीस प्राइज मिला था, नोबेल पीस प्राइज मिला था और उनका जो कंट्रीब्यूशन था launch the green belt movement in 1970। तो green belt movement in 1970 that is very famous, ठीक है। केनिया सोशल वर्कर है और इन्वायरमेंटल इन्वायरमेंटलिस्ट हैं, ठीक है। तो केनिया से है वांगरी मथाई, 2009 में इसी के कारण इनको नोबेल प्राइज मिला था। तो ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। और ग्रीन बेल्ट मूवमेंट किससे रिलेटेड है, तो वांगरी मथाई से रिलेटेड है। अल गोर, ठीक है, एस्टाब्लिश, ये तो है फॉर्मर यूएस वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं, ठीक है, 2007 में। और इनको जो है 2007 में jointly with the IPCC Nobel prize मिला था। अभी हम आईपीसीसी को नोबेल प्राइज किस लिए मिला था वो भी देखेंगे, लेकिन इनका जो है कंट्रीब्यूशन इसी के लिए था, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए। Establishment of alliance for the climate, ये एक ऑर्गेनाइजेशन था अलायंस फॉर क्लाइमेट, ठीक है, याद रखेंगे। Then very famous Edward O Wilson, Edward O Wilson father of biodiversity, father of biodiversity को कहा जाता है। Biodiversity is the key to human existence on earth, diversity of life इनकी बुक का नाम था, ठीक है। तो बस याद रखेंगे बायोडाइवर्सिटी के फादर कौन है, एडवर्ड विल्सन, उनकी बुक का क्या नाम है, डाइवर्सिटी ऑफ लाइफ, ठीक है। बस इतना याद रखें काफ़ी है। देन आफ्टर देखते क्या है कि ये जो नेक्स्ट है कि गेलार्ड नेल्सन, गेलार्ड नेल्सन जो है एवरी ईयर हम क्या करते हैं, अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं on twenty second of April. Twenty second of April में अर्थ फाउंड जो अर्थ डे सेलिब्रेट करते हैं उसके फाउंडर कौन थे, एडवर्ड गेलार्ड नेल्सन। तो गेलार्ड नेल्सन के बारे में याद रखेंगे, survive after world war two as a politician and environmental activist थे। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इनका कंट्रीब्यूशन रहा था, ठीक है, एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट के रूप में। उसके बाद देखते हैं iron lady Indira Gandhi, the beginning of tiger conservation project in the country due to the due to her, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे इनके कारण जो है यहाँ पे हमने देखा था वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट, ठीक है, आया था, वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन एक्ट आया था। और वहाँ पे क्या देखते हैं, इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट आया था, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट आया था, कौन सी ईयर में आया था, अभी थोड़ी देर पहले हमने पढ़ा 1972। तो वो किसके कारण आया था, आयरन लेडी इंदिरा गांधी के कारण, इनके कंट्रीब्यूशन के कारण, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखेंगे tiger conservation project, tiger tiger reserve जैसे कंसेप्ट भी इसी के कारण, इसी लाइफ कंट्रीब्यूशन के कारण आया था। उसके बाद देखते हैं Anil Agarwal, very famous person है ना, यहाँ पे इनकी जो बुक है बुक का नाम क्या है? स्टेट ऑफ इंडियाज एनवायरनमेंट, ठीक है। यहाँ पे याद रखेंगे इनका जो है एनजीओ है, ठीक है, वो एनजीओ एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए काम करता है, ठीक है। अनिल अग्रवाल का नाम याद रखेंगे, ठीक है। Established, establish NGO CEA in the field of environmental protection, ठीक है, याद रखेंगे। आगे देखते हैं हम एमसी मेहता। एमसी मेहता भी बहुत बड़ी पर्सनालिटी हैं जो इन्वायरमेंटल सेक्टर में एमिनेंट लॉयर हैं। फिलिंग पीआईएल डालते हैं, लिटिगेशन पीआईएल जो डालते हैं फॉर द एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, जो जनहित याचिका होती है, पीआईएल होता है, तो उसमें क्या है, पीआईएल डालने में सबसे आगे कौन रहते हैं? एमसी मेहता साहब, तो यहाँ पे याद रखेंगे। उसके बाद देखते हैं माधव गाडगिल। माधव गाडगिल साहब क्या है? Special contribution in the developing biodiversity register and conservation of sacred groves या वाटिका। सैक्रेड ग्रोव्स क्या होता है समझते हैं आप, कि कुछ ऐसे ट्री होते हैं, वो ट्री को क्या किया जाता है, लाइक वो वर्शिप के पॉइंट ऑफ व्यू से, पूजा के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इंपॉर्टेंट होता है, तो उनका जो है प्रोटेक्शन किया जाता है। पवित्र उपवन कहते हैं, सेक्रेड ग्रोव्स कहते हैं। तो उसके लिए क्या इनका जो कंट्रीब्यूशन है माधव गाडगिल का, ठीक है, डेवलपिंग द बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर और कंजर्वेशन ऑफ सेक्रेड ग्रोव्स। उसके बाद देखते हैं डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। तो एम एस स्वामीनाथन के बारे में क्या कहा जाता है? The father of Indian green revolution, father of Indian green revolution in agriculture scientist, founder of Swaminathan research foundation, ठीक है, जो चेन्नई में काम करती है। तो ये सभी बातें आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखो फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन जो है इंडियन कंटेक्स्ट में कहा जाए तो डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन है, लेकिन अगर ग्लोबल कंटेक्स्ट में कहा जाएगा तो उनका नाम क्या है? Doctor Norman, doctor Norman Borlaug, ठीक है। ये क्या है उनका जो है ग्लोबल सिनेरियो में फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन को कहा जाता है। आई होप ये सभी बातें आपको क्लियर हो गई होगी। अब हम आगे देखते हैं तो एक और इंपॉर्टेंट नाम है डॉक्टर जो है ये है राजेंद्र सिंह। राजेंद्र सिंह को क्या कहा जाता है? वाटर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारत का जल पुरुष, वाटर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। मैग्सेसे अवार्ड विनर है, contribution to pollution free Ganga और फेमस फॉर हिज कंट्रीब्यूशन, इसलिए उनको वाटर मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। आर के पचौरी साहब जो है थोड़ा विवादित भी रहे थे अंतरिम समय में, इन्वायरमेंटल पॉइंट ऑफ व्यू से उनका कंट्रीब्यूशन भी है, बट वो, आ, कंट्रोवर्सी को हम थोड़े समय के लिए अलग कर दें तो यहाँ पे देखते क्या है, इन्वायरमेंटलिस्ट थे और प्रेस-, उनकी, उन्हीं के प्रेसिडेंटशिप में ही क्या है आईपीसीसी को जो है, आईपीसीसी को and the director general of TERI थे वो, तो आईपीसीसी को क्या है नोबेल प्राइज़ मिला था, है ना, याद रखेंगे। अभी थोड़ी देर पहले मैंने, हमने पढ़ा था अल गोर, अल गोर को आईपीसीसी के साथ नोबेल प्राइज़ मिला था। नोबेल प्राइज़ जब मिला था तो वो क्या थे, प्रेसिडेंट थे कौन, आर के पचौरी, और डायरेक्टर जनरल थे टेरी, ठीक है।
इसके बाद देखते हैं सुगाथा कुमारी। सुगाथा कुमारी के बारे में भी इंपॉर्टेंट है कि launch the save Silent Valley movement वो चलाए थे। सेव साइलेंट मूवमेंट अभी हमने थोड़ी देर पहला पढ़ा, तो सुगाथा कुमारी क्या है, साइलेंट वैली मूवमेंट की क्या है, लीडर थे। तो ये बातें आपको याद रखनी है। एक और स्लाइड देखते हैं जिसमें कुछ और बातें हैं। तो यहाँ पे देखिए, ये है चंपा देवी शुक्ला और रसीदा बी। तो आपको पता होगा कि भोपाल गैस का जो है ट्रेजेडी हुआ था, तो उनके जितने भी विक्टिम्स थे, ठीक है, women fighting for environmental protection and fighting of Bhopal gas scandal victims, तो उनके राइट्स को, उनके राइट्स के लिए ये क्या है बेसिकली लाइक इनका मूवमेंट चल रहा था। अब चूंकि वो इन्वायरमेंटल एंगल से बहुत बड़ा डैमेज था, तो उसके कारण जितने भी विक्टिम्स थे या ओवरऑल जितने भी जितने भी प्रभावित लोग थे, है ना, किसी के राइट्स, इनको जस्टिस दिलाना, ठीक है, यहाँ के जो लोकल पीपल थे उनमें जो है बहुत सारी डिफरेंट टाइप की हेल्थ इश्यूज आ गए थे, तो उन सभी के राइट्स को जो है दिलाने के लिए इनका मूवमेंट था, ठीक है। चंपा देवी शुक्ला और रसीदा भी याद रखेंगे, ठीक है। भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस का सिक्रेशन हुआ था या एमिशन हुआ था, मिथाइल आइसोसाइनेट या मिक गैस भी कहते हैं उसे, ठीक है। इसके बाद देखते हैं Bili Arjan Singh. Bili Arjan Singh explain the relationship between environment and economy. वो एक ऐसी पर्सनालिटी हैं, ठीक है, जिनको क्या है टाइगर कंजर्वेशन में भी बहुत बड़ा नाम है। टाइगर कंजर, जो है कंजर्वेशन में क्या है, किनका नाम है, बिली अर्जन सिंह, और इन्होंने क्या है इन्वायरमेंट और इकोनॉमी में क्या है डायरेक्ट रिलेशनशिप बताया है, ठीक है। Contribution to the establishment of Dudhwa national park Uttar Pradesh, ठीक है, और दुधवा नेशनल पार्क के एस्टैब्लिशमेंट में भी इन्हीं का सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था, याद रखेंगे। अब क्या है, हम देखते हैं कुछ और बातों को जिसमें कि हम इन्वायरमेंट से रिलेटेड और दूसरी ऐसे फैक्ट को कवर करेंगे जिसमें कि आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्प मिलेगी। अब हम यहाँ पे देखते हैं इन्वायरमेंट से रिलेटेड दो और छोटे-छोटे टॉपिक को जो आपके एग्जाम में ऑब्जेक्टिव एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम देखेंगे ग्लोबल वार्मिंग को, उसके बाद हम देखेंगे ओजोन लेयर को, ठीक है। तो ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल वार्मिंग को थोड़ा सा समझ लेते हैं क्या है और इससे रिलेटेड एग्जाम में क्या चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं, ठीक है। इस टॉपिक को बहुत डिटेल में भी पढ़ा जा सकता है, लेकिन हम एसएससी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ उन महत्वपूर्ण बातों को ही कवर करेंगे जो एग्जाम में काम आएगा। तो देखो, ग्लोबल वार्मिंग, ग्लोबल जो है पूरे विश्व को कहा जाता है, वर्ल्ड को कहा जाता है। वार्मिंग मतलब गर्म होना। तो जैसे कि हमारा ये पृथ्वी है, ये अर्थ है, अर्थ में क्या होती है, यहाँ से सनलाइट जो आती है सीधा सीधा यहाँ पे इंसिडेंट होंगी, और जब ये इंसिडेंट होंगी तो उसके बाद क्या हो जाएगा, यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगा इस प्रकार, ठीक है, इस प्रकार रिफ्लेक्शन होगा। अब जो होता है सनलाइट में क्या होता है, सनलाइट में होता है कि वो एक उसके कारण हम उसको कहते हैं विजिबल रेज, जिसके कारण हम देख पाते हैं, सनलाइट का बेसिकली कंपोजिशन क्या होता है? विजिबल रेस जिसे हम देख पाते हैं। दूसरा क्या है कि इसको कहते हैं इंफ्रारेड, जिसके कारण चीज़ें किसी पर भी पड़ती है तो वो गर्म होता है, ठीक है। तो यहाँ पे विजिबल रेस और इंफ्रारेड, ये दो बातों को समझिए। ये क्या है आपका इंफ्रारेड वाला जो पार्ट है, ठीक है, विजिबल रेस, इंफ्रारेड, और एक होता है अल्ट्रावायलेट रेस, ठीक है। अल्ट्रावायलेट रेस तो यूवी रेस कहेंगे, ये हमारा जो है किससे रिलेटेड होएगा, ओजोन से रिलेटेड रहेगा, ठीक है। इसके जस्ट बाद हम ओजोन को पढ़ेंगे। तो ये जो विजिबल रेस है इसके कारण हम देख पाते हैं, इसको भी थोड़े समय के लिए भूल जाइए। अब इंफ्रारेड को देखिए। इंफ्रारेड मतलब जैसे ही सनलाइट जो होती है अर्थ के सरफेस पर इंसिडेंट होती है तो इसके बाद क्या होती है, रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो एटमॉस्फेयर में हम देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे क्या होता है, ये वाला जो भाग है, लाइक ये अर्थ का जो है, लाइक ये अर्थ सरफेस है, इसके ऊपर जो है इस प्रकार एक गर्म चादर नुमा जो है हमको स्ट्रक्चर फील होता है कि ऐसा लगता है कि पृथ्वी चादर ओढ़ी है, यानी हम कह सकते हैं कि ये जो एरिया है, इतना जो भाग है वो गर्म होता है। अगर हमको बात की जाए कि अर्थ का मीन टेम्परेचर कितना है, औसत तापमान इस पृथ्वी का कितना है, तो कितना है, 15 डिग्री सेल्सियस माना जाता है, ठीक है, 15 डिग्री सेल्सियस माना जाता है। तो जो ग्रीन ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है कि पृथ्वी की सतह का इस प्रकार गर्म होना, वो क्या है आपका ग्लोबल वार्मिंग है। तो एक सर्टेन लेवल तक क्या है, ग्लोबल वार्मिंग अच्छा माना जाएगा, है ना, जिसके कारण पृथ्वी के ऊपर गर्म चीज़ें जो है यहाँ पे रहेंगी, एक फेवरेबल कंडीशंस होगा फॉर फ्लोरा और फौना, जिसके कारण ये सर्वाइव कर पाएंगे। लेकिन जब ये एक्सेस हो जाता है तो इसका हार्मफुल इफेक्ट दिखता है ग्लोबल वार्मिंग का। तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है आप समझ में आया कि सनलाइट पृथ्वी की अर्थ सरफेस पे, अर्थ सरफेस पे पड़ती है, रिफ्लेक्ट होती है, इसके बाद क्या अपने जो इंफ्रारेड होती है इसके कारण ये हॉट होता है, वो इस प्रकार एक लेयर फॉर्म करता है जिसके कारण जो पृथ्वी की सरफेस या अर्थ सरफेस का टेम्परेचर, मीन टेम्परेचर 15 डिग्री तक होता है। अगर ये ग्लोबल वार्मिंग नहीं होता, ठीक है, लाइक ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होती, ग्रीन हाउस गैस के कारण ये ग्लोबल वार्मिंग होता है, तो ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होता तो इस केस में क्या है, अर्थ का टेम्परेचर जो होता है माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इस बात को करेक्ट करूंगा कि ग्लोबल वार्मिंग एक्चुअल में इंपॉर्टेंट नहीं है, ग्रीन हाउस गैस इंपॉर्टेंट है। तो ग्रीन हाउस गैस एक सर्टेन लेवल तक यहाँ पे प्रेजेंस जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके कारण इस प्रकार का स्ट्रक्चर जो है फॉर्म होता है, जिसके ऊपर एक गर्म चादर लाइक अर्थ सरफेस पे होती है गैसेस का, ठीक है, डिफरेंट गैसेस का। तो जो गैस होते हैं वो कौन-कौन से उसे हम पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे समझिए कि अगर ये ग्रीन हाउस गैस नहीं होते, ठीक है, तो अर्थ का टेम्परेचर कितना होता, माइनस एटीन डिग्री सेल्सियस होता, जो किसी भी केस में हम नहीं कह सकते कि अर्थ में फ्लोरा फौना के लिए एक सर्वाइवल कंडीशन है।
तो यहाँ पे सर्वाइवल कंडीशन नहीं है, इसलिए अब लाइक मीन टेम्परेचर 15 डिग्री सेल्सियस क्यों है? Because of green house gas. अब कौन-कौन से ग्रीन हाउस गैस हैं? ग्रीन हाउस गैस जो है जब इनके अब लाइक कंसंट्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो ज़्यादा अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा, ज़्यादा अर्थ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो जितने भी ग्लेशियर्स वगैरह है वो मेल्ट होंगे और इसके कारण जो सी लेवल का है वो इंक्रीज हो जाएगा। ठीक है, वो एक बात है, उसका नेगेटिव इम्पैक्ट है। दूसरा जो क्लाइमेटिक चेंजेस है वो भी होने लगता है। अब हम समझते हैं कि ऐसे कौन-कौन से ग्रीन हाउस गैस हैं जिसके कारण जो है ये ग्लोबल वार्मिंग होता है। तो ग्लोबल वार्मिंग क्या है, क्या है कि अर्थ का टेम्परेचर का एक्सेस बढ़ना एक्चुअल में ग्लोबल वार्मिंग है, एक सर्टेन लेवल तक बढ़ना वो ग्रीन हाउस गैस का इफेक्ट है। तो ग्रीन हाउस गैस का इफेक्ट जो है वो बेसिकली कुछ नहीं है, इन गैसों के कारण जो है, गैस के कारण यहाँ का टेम्परेचर इंक्रीज होना वो ग्रीन हाउस गैस के कारण होता है और वो इफेक्ट इसलिए कह दिया जाता है। लेकिन ग्लोबल वार्मिंग के जो कॉज हैं, जो जिसके कारण एक्सेस जो है अर्थ का टेम्परेचर बढ़ता है, जैसे ग्लेशियर्स पिघल सकते हैं, फ्लोरा फौना का जो है ग्रोथ या उनका डेवलपमेंट रुक सकता है, डिफरेंट टाइप के और भी इश्यूज आ सकते हैं। तो वहाँ पे देखते क्या है, जो ग्रीन हाउस गैस है तो सबसे इंपॉर्टेंट है या सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस इमिशन में जो कंट्रीब्यूशन है वो कार्बन डाइऑक्साइड का है, 60% अकेला ये रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है, इसके बाद हम देखते क्या है, दूसरा है आपका मीथेन सी एच फोर कहते हैं, इसका कंट्रीब्यूशन कितना है, 20% है। इसके बाद क्या देखते हैं, क्लोरो, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, इसका परसेंटेज है 14%। ठीक है, जितने भी एसी, रे-, रेफ्रिजरेटर्स, ठीक है, या पेंट के डिब्बे, इनमें या क्लोरोफ्लोरोकार्बन का एमिशन होता है जो बहुत ही अनस्टेबल टाइप का होता है, यानी बहुत सारे स्टेबल टाइप का होता है जो लॉन्ग ड्यूरेशन तक इस एटमॉस्फेयर में रहता है और डैमेज करते रहता है। ठीक है, ये बातें सभी क्लियर हुई इतना। इसके बाद देखते हैं कितना हो गया 1894। उसके बाद देखते हैं एन टू ओ, ये इसका परसेंटेज है 6%। और अदर्स में हम देख रख सकते हैं कुछ चीज़ों को, ठीक है, जिसमें कि एन ओ टू भी कह सकते हैं और सल्फर डाइऑक्साइड को भी एक सर्टेन लेवल तक मान सकते हैं कि ये भी बहुत लीस्ट इनका कंट्रीब्यूशन एक्चुअल में ये, ये पॉल्यूटेंट ज़्यादा है, ग्रीन हाउस गैस जो है एक्चुअल में ये ज़्यादा है। तो आपको पूछा जाएगा कि ग्रीन हाउस गैस कौन-कौन से हैं, तो ग्रीन हाउस गैस कौन-कौन से कहा जाए तो क्या याद रखेंगे, carbon dioxide, methane, chlorofluorocarbon और नाइट, एन टू ओ। ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे कि ये सभी ये नाइट्रस ऑक्साइड है लास्ट नीचे का। इसके बाद ओवरऑल देखते क्या है, ये आपका ग्रीन हाउस गैस है और इनके कारण ग्लोबल वार्मिंग है, होता है। जब एक्सेस हो जाएगा तो बहुत सारे नेगेटिव इंपैक्ट देखने को मिलेंगे। बस इतना आपको याद रखना है, जहां पे सीधा-सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछा जाता है। सभी को क्लियर होगा इतना दूर। अब हम ओजोन लेयर को पढ़ें तो ओजोन लेयर को यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए।
जो आपके एसएससी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, ठीक है। ओजोन, ओजोन क्या क्या है, उसका फॉर्मूला क्या है अगर हम देखें तो वो है ओ थ्री, ठीक है, ओ थ्री है। और यहाँ पे क्या देखते हैं कि जो हमारा अर्थ का सरफेस है, जैसे कि ये स-, थोड़े समय के लिए मान लीजिए ये हमारी अर्थ है, ठीक है, उसके अलग-अलग लेयर्स हैं, ठीक है, इसका एक लेयर ये है, देन उसके बाद देखते हैं दूसरा लेयर है, फिर तीसरा लेयर है, सिमिलरली आगे, फिर आगे, इस प्रकार देखते हैं। तो अर्थ सरफेस में अलग-अलग जो सर, जो है इसका लेयर्स है, अगर हम बात करते क्या है उसे कैसे याद रखेंगे, टी एस एम टी और ई, ठीक है। तो सबसे पहले लिए क्या लिखते हैं, ट्रोपोस्फियर। तो ये जो है ऊपर वाला ये है ट्रोपोस्फियर, ठीक है, अर्थ सरफेस है। इसके बाद देखते हैं यहाँ पे सेकंड है स्ट्रेटोस्फियर, इसके बाद क्या देखते हैं वो है मीजोस्फियर, इसके बाद क्या देखते हैं वो है ट्रोपोस्फियर, ठीक है, आ, थर्मोस्फियर, सॉरी थर्मोस्फियर, ठीक है, और उसके बाद देखते हैं लास्ट वो है एक्सोस्फियर, ठीक है। तो ये डिफरेंट आपको सीधा सीधा एग्जाम में ये भी पूछा जाता है कि एनवायरनमेंट, अ, जो एटमॉस्फेयर के डिफरेंट लेयर्स क्या हैं। हिंदी में भी बता देता हूँ, देखो ट्रोपोस्फियर क्षोभमंडल, स्ट्रेटोस्फियर समताप मंडल, मीजोस्फियर मध्यमंडल, थर्मोस्फियर, अ, तापमंडल और एक्सोस्फियर बहिर्मंडल, ठीक है। तो ये जो होता है ये सीक्वेंस भी आप याद रखेंगे T S M T E से, ठीक है। अब ओजोन लेयर जो होता है, ओजोन दो टाइप का होता है, there are two type of ozones, one is the good ozone, second is the bad ozone. Good ozone जो है यहाँ पे देखते हैं ओ थ्री दोनों ही है, तो गुड टाइप का ओजोन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गुड ओजोन, और दूसरा है बैड ओजोन, ठीक है। तो गुड ओजोन की बात यदि हम करते हैं, कौन से गुड ओजोन हो सकते हैं जो थोड़े समय के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कि जो स्ट्रेटोस्फियर वाला पार्ट है या थोड़ा स्ट्रेटोस्फियर वाला पार्ट है, तो ये लॉन्ग ड्यूरेशन तक क्या करते हैं, एक लेयर फॉर्म करते हैं, जिसमें कि हम देखते हैं कि, अ, 90% ओजोन जो होता है ये क्या होता है, ये गुड ओजोन होता है, और 10% जो होता है ये बैड ओजोन होता है, कह सकते हैं। तो ये स्ट्रेटोस्फियर में इस ओजोन गैस का एक लेयर फॉर्म करता है, जो सनलाइट में हमने तीन आज का रेस हमने देखा था, क्या क्या देखा था, पहला तक देखा था हम उसको कहते हैं विजिबल रेस, दूसरा हमने कहा था इंफ्रारेड, और तीसरा कहते हैं हम दैट इज यूवी रेस, ठीक है। तो यूवी रेस है, तो यूवी रेस से प्रोटेक्शन कौन करता है, यही ओजोन लेयर प्रोटेक्शन करता है। क्लियर हो गया। अब ओजोन लेयर जब सनलाइट यहाँ पे पड़ती है तो जो, आ, जो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेस जो है सीधा इसको, आ, लाइक क्रॉस करने की कोशिश करती है, but it, it works like a umbrella. तो ये अम्ब्रेला टाइप से जो है वर्क करता है और सभी को प्रोटेक्शन देता है, जो क्योंकि अर्थ सरफेस पे हम लोग यहाँ पे, आ, रहते हैं, तो यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेस का जो है वहाँ पे फिल्ट्रेशन कर देता है या रोक देता है, जिसके कारण अर्थ सरफेस पर नहीं आ पाता, जिसके कारण हमको लाइक कैंसर या दूसरे ऐसे स्किन डिसीज से हमको प्रोटेक्शन मिल जाता है। क्लियर हुआ? तो that's why it is called a good ozone.
दूसरा बैड ओजोन इसलिए कह देते हैं क्योंकि बैड ओजोन, ओजोन जो है किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो एक ग्रीन हाउस गैस भी है, ठीक है। तो ग्रीन हाउस गैस में हमने यहाँ पे देखा है, तो वो ग्रीन हाउस गैस जो है मतलब अर्थ का टेम्परेचर वो इंक्रीज करता है, इसीलिए हम उसे बैड टाइप ऑफ ओजोन कहते हैं। क्लियर हो गया आप सभी को? तो थोड़ी देर पहले हमने जो पढ़ा था ग्लोबल वार्मिंग में जो क्या क्या हमने पढ़ा था, सी ओ टू पढ़ा था, मीथेन पढ़ा था, इसके बाद जो है और तीसरा क्या था वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसके बाद हमने देखा था यहाँ पे नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ, इसमें आप ओजोन को भी ऐड कर लीजिए और वाटर वेपर को भी ऐड कर लीजिए, जल वाष्प इसे हम कहते हैं, ठीक है, जल वाष्प भी कहते हैं। एक्चुअल में जल वाष्प में सभी का कंसंट्रेशन होता है, अलग से नहीं लिखा जाता, लेकिन ओजोन स्किप हो गया था तो प्लीज़ ओजोन को आप ऐड कर लेंगे क्योंकि ये बैड ओजोन का काम करता है। ये सभी पॉइंट आप सभी को क्लियर हो गया। तो अब यहाँ पे इतना समझ गए हैं तो अब लास्ट पॉइंट देख लेते हैं कि ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट कौन कौन से हैं। ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट कौन कौन से हैं? सबसे पहले बहुत कॉमन है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। ये क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन है। वैसे और क्या क्या है देख सकते हैं। तो जितने भी, आ, लाइक, आ, ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट हैं, ये सभी एजेंट क्या करते हैं, ओजोन लेयर को डैमेज पहुंचा रहे हैं, जिसके कारण वो वहाँ पे एक्चुअल में क्या होता है, वो अम्ब्रेला जिसकी बात कर रहे थे वो उसमें, आ, लाइक, आ, वो छेद हो रहा है, जिसके कारण उसमें यूवी रेज जो है सीधा सीधा अर्थ सरफेस पर आ रही हैं, ठीक है। ऐसे फर्स्ट टाइम जो है ओजोन लेयर का जो है वहाँ पे डिप्लीशन कहाँ पे देखा गया था, तो अंटार्कटिका में देखा गया था। ये पॉइंट आपको याद रखना है। अब ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट को देखते हैं। So these are the actually जो ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट है उनको कहा जाता है। ये क्या है, जितने भी फ्लोरिनेटेड गैस है जैसे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन है, ठीक है। और जब अंटार्कटिका में हम देख रहे थे कि ओजोन लेयर क्या है वो डिप्लीट हो गया है, छेद हो गया है, तो वहाँ पे, आ, दो साइंटिस्ट थे। एक्चुअल में क्या है, आ, जोसेफ फरमन ने सबसे पहले उसको समझा था, देखा था, ठीक है, अंटार्कटिका में। जोसेफ फरमन याद रखेंगे, ठीक है। और ये जो, आ, ओजोन डिप्लीटिंग वाला जो रीज़न था, ये रीज़न को फाइंड आउट किन्होंने किया था, यहाँ पे रोलैंड और मारियो मलीना ने, ठीक है। क्या क्या नाम मैंने बताया, रोलैंड और मारियो मर-, मरीला, ठीक है, मारियो मोलिना, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे। ये जो है ये फाइंड आउट किए थे कि ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट हुए हैं ये सब चीज़ें, ठीक है। Chlorofluorocarbon, hydrochlorofluorocarbon, hydrobromofluorocarbon, carbon tetrachloride, है ना, आ, मीथेन ब्रोमाइड, ठीक है, मेथिल ब्रोमाइड। उसके बाद देखते हैं ब्रोमोक्लोरोमीथेन और नाइट्रोजन के ऑक्साइड, ठीक है। These are the important जो है ओजोन डिप्लीटिंग एजेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं कह सकते एक्चुअल में, दीज आर द एलिमेंट या दीज आर द कंपोनेंट जो ओजोन को डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ये बेसिकली कहाँ कहाँ से आते हैं, जो रेफ्रिजरेटर, एसी, पेंट के डिब्बे और ये सब चीज़ों में क्या है, इनका एमिशन होता है। एक बार एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं तो बहुत लॉन्ग ड्यूरेशन तक यहाँ पे ये एग्जिस्ट करते हैं और एनवायरनमेंट को डैमेज करते रहते हैं। ये बातें आप सभी को समझ आई है ना। अब यहाँ पे एक बात याद रखेंगे कि ओजोन लेयर को लेकर जो है तीन कन्वेंशन भी हुए हैं, वो हम नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे भी, ठीक है। वो तीन जो है याद रखेंगे, जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ओजोन लेयर के से प्रोटेक्शन के लिए कौन-कौन से इन्वायरमेंटल कन्वेंशन हुए हैं। पहला है वियना कन्वेंशन, वियना कन्वेंशन पहला नाम है, ठीक है, जो ओजोन लेयर से रिलेटेड जो ट्रीटी या कन्वेंशन हुआ है, तो वियना कन्वेंशन फर्स्ट है। दूसरा है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है, ये दूसरा नाम है, ठीक है। और तीसरा नाम है आप याद रखेंगे Kigali movement, Kigali agreement, Kigali agreements, Kigali समझौता। ये तीन चीज़ें आप याद रखेंगे जो आपको एग्जाम में पूछी जा सकती है, ठीक है। तो इस टॉपिक में हम इतना ही रखते हैं जिसमें कि एनवायरमेंटल, एनवायरमेंट से रिलेटेड डिफरेंट टाइप के फैक्ट्स को हमने कवर किया। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में कुछ नए फैक्ट और नए तथ्यों के साथ। Thank you so much, have a nice day.